Hey everyone, this is Rahul Kumar, welcome to Exam Stocks, all about exams. यहाँ मिलती है आपको सरकारी एग्जाम से जुड़ी सारी जानकारी। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता है, SSC gd का फिजिकल समाप्त हो चुका है और मेडिकल जल्द ही होने वाला है। तो उससे रिलेटेड मैं कुछ जानकारी लेकर के आपके सामने आया हूँ फ्रेंड्स। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे दोस्तों कि SSC gd medical में आपकी आंखों का टेस्ट कैसे लिया जाता है और जांच के सारे प्रोसेस, उसके साथ साथ लेजर सर्जरी वालों का क्या होगा, ये भी जानकारी आपको देंगे। कलर ब्लाइंडनेस के बारे में बताएंगे। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को अंत तक देखिए और दोस्तों अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको SSC gd medical की पल पल की अपडेट इस पे मिलेगी। चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और देखते हैं स्टेप टू स्टेप कि आंखों का जांच कैसे होता है SSC gd में। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपका डिस्टेंस विजन चेक किया जाता है, जिसमें आपको दूर की नज़र को चेक किया जाता है कि आपकी एक आंख सिक्स बाय सिक्स या दोनों आंखें सिक्स बाय सिक्स है कि नहीं है, और उसके साथ साथ आपका सिक्स बाय नाइन है तो चलेगा या नहीं, और सिक्स बाय ट्वेल्व है तो चलेगा कि नहीं। तो ये सारी जानकारी हम इस वीडियो में देंगे आपको। और उसके बाद फ्रेंड्स चेक किया जाता है आपका नियर विजन, जिसमें आपको नज़दीक की चीज़ों को पढ़ाया जाता है और बताया जाता है कि आपका नियर विजन ठीक है या नहीं। और नेक्स्ट स्टेप है कलर ब्लाइंडनेस, जिसमें आपका कलर ब्लाइंडनेस चेक किया जाता है। और एक फोर्थ है फ्रेंड्स, चौथा टेस्ट होता है जिसमें स्ट्रेबिस्मस कहते हैं, जैसे आंखों का भेंगापन। तो इसके बारे में भी बताएंगे फ्रेंड्स कि ये क्या होता है और इसमें रीमेडिकल होता है या नहीं। तो आप वीडियो को अंत तक देखिए। सबसे पहले बात करते हैं डिस्टेंस विजन के बारे में। तो पहला टेस्ट हो जाए होता है दोस्तों डिस्टेंस विजन का, जिसमें आपकी आंखों की जांच होती है। तो ये कैसे होती है, आपको एक जगह पे खड़ा कर दिया जाता है और करीब छः मीटर के डिस्टेंस पे एक बोर्ड रखा जाता है जिसमें अल्फ़ाबेट या न्यूमेरिकल लिखे होते हैं और उसको आपको स्टेप टू स्टेप पढ़ना पड़ता है। वो बड़े से बड़ा से छोटा पढ़ाते हैं, जैसे सिक्स बाय ट्वेल्व से सिक्स बाय नाइन फिर सिक्स बाय सिक्स पढ़ाते हैं। तो उसमें आपकी एक आंख सिक्स बाय सिक्स होनी बहुत ज़रूरी है। और फ्रेंड्स, आपकी दूसरी आंख सिक्स बाय नाइन हो तो भी चल सकता है। अगर सिर्फ दूसरी आंख सिक्स बाय ट्वेल्व है और एक आंख सिक्स बाय सिक्स है तो फिर फिर दोस्तों मुश्किल है थोड़ा सा। तो इसलिए आपकी एक आंख सिक्स बाय सिक्स होनी बहुत ज़रूरी है और दूसरी सिक्स बाय नाइन चलेगा, ठीक है। अब नेक्स्ट बात करते हैं फ्रेंड्स, अब बात करते हैं फ्रेंड्स दूसरे टेस्ट के बारे में। और दूसरा जो टेस्ट लिया जाता है फ्रेंड्स, आपके नियर विजन का टेस्ट लिया जाता है, जिसमें आपका चेक किया जाता है कि आपकी नज़दीक की नज़र ठीक है या नहीं। तो इसमें फ्रेंड्स आपको एक बुक या पैराग्राफ या एक पेपर का कटआउट दिया जाता है, जिसमें आपको पढ़ना पड़ता है। करीब आपके आंखों से पच्चीस सेंटीमीटर की दूरी पर उसको रख के पढ़ना पड़ता है। तो अगर आप सही सही पढ़ पाते हैं तो आप क्वालिफाई कर जाएंगे आसानी से। तो आपका नियर विजन इसी प्रकार से चेक किया जाता है, ठीक है फ्रेंड्स। इसके बाद अगला टेस्ट होता है आपके कलर ब्लाइंडनेस का, जिसमें आप उनके पास एक बुकलेट होता है और उसमें कुछ पैटर्न, जैसे आप फिगर में देख रहे हैं इस टाइप के पैटर्न होते हैं कुछ, और उसको आपको देख के उसमें नंबर पहचानने पड़ते हैं और आपको पाँच छः पढ़ना पड़ता है। अगर आप पे डाउट होता है उन लोगों को तो आपसे और भी पढ़ा सकते हैं। तो इसको आसानी से क्लियर किया जा सकता है। और फ्रेंड्स, आपको बता दें कि कलर ब्लाइंडनेस अगर आपको है तो उसका कोई इलाज नहीं है, यानी आपको अगर वो लोग पकड़ पाते हैं कि कलर ब्लाइंडनेस है तो आपको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा वहीं से, ठीक है। तो इस टेस्ट में आपको इसी प्रकार का पैटर्न दिया जाएगा और उसको पहचानने के लिए बोला जाएगा। अगला टेस्ट के बारे में बात करते हैं फ्रेंड्स। अगला टेस्ट है आपकी आंखों का भेगापन, यानी बहुत से स्टूडेंट आखिर पहले जान लेते हैं भेगापन होता क्या है। तो बहुत से स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जो किसी एक चीज़ पे अपना ध्यान फोकस नहीं कर पाते, यानी उनकी आंखों की दोनों पुतलियाँ एक ही डायरेक्शन में एक साथ नहीं जा पाती है और थोड़ी स्लो होती है। यानी उसको चेक करने के लिए आपको क्या किया जाता है, आपके सामने एक पेन वो लोग रखेंगे या फिर कुछ भी नोकीली चीज़ और उसको इधर उधर घुमाएंगे, ऊपर नीचे लेफ्ट राइट। तो यदि आप उसको एक साथ यानी फोकस कर पाते हैं तो यानी आपका आँख ठीक है। और उसमें प्रॉब्लम होती है उन लोगों को देख देख वो लोग देख लेते हैं कि अगर इसमें प्रॉब्लम है या एक आँख मूवमेंट इधर उधर हो रही है तो आपको भेंगापन बता दिया जाता है। और फ्रेंड्स आपको बता दूं इसके लिए रीमेडिकल दिया जाता है, यानी आप इसका इलाज करा सकते हैं। तो बहुत सिंपल प्रोसेस है, आप इसका इलाज आसानी से करा सकते हैं किसी भी अस्पताल से, आंखों के किसी भी आप डॉक्टर को दिखा सकते हैं। और नेक्स्ट फ्रेंड्स अब बात करते हैं लेजर सर्जरी, यानी बहुत से स्टूडेंट्स कमेंट करते हैं कि लेजर सर्जरी वाले क्या करेंगे। तो इस टेस्ट में आपका देखा जाता है कि आंखों में कोई लेजर सर्जरी तो नहीं की गई है, यानी जैसा कि आपको पता है जीडी में आपकी आंखों में लेजर सर्जरी की गई है तो आपको क्वालिफाई नहीं किया जाता नहीं किया जाएगा, तो उसी की जांच की जाती है इसमें। तो बहुत से स्टूडेंट ऐसे हैं जो लेटेस्ट ही लेजर सर्जरी कराए होंगे या बहुत एक साल पहले भी कराए होंगे। तो जो लोग एक साल डेढ़ साल पहले कराए हैं तो उनको कोई प्रॉब्लम होने वाली है नहीं, क्योंकि ऐसे भी आपका ये जो आंखों का लेजर सर्जरी का चेक होता है ये मैनुअली किया जाता है, यानी किसी मशीन के द्वारा नहीं, ऐसे ही टच बार के वो लोग करते हैं, टच जला के, तो उसमें प्रॉब्लम नहीं होगी आपको। इस टेस्ट में बस आपकी आंखों में सर्जरी है या नहीं बस वही देखा जाता है। तो फ्रेंड्स I hope आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। इसके साथ साथ फ्रेंड्स अगर आप और भी वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और फ्रेंड्स बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि जैसे ही कोई वीडियो अपलोड हो या कोई भी अपडेट आए एडमिट कार्ड से रिलेटेड तो मैं जल्द ही अपलोड कर दूँ वीडियो और आपको नोटिफिकेशन प्राप्त हो जाए। धन्यवाद।